This is video number three of electromagnetic induction और इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करेंगे the laws governing electromagnetic induction. उसमें फैराडे ने लॉ दिए थे और Lenz's लॉ था हमारा। एक डायरेक्शन को लेके बात करता है, एक मैग्नीट्यूड को लेके बात करता है। तो पहले मैं Lenz's लॉ को कवर करूँगा और फैराडे लॉ हमारा चलता रहेगा, उसको हम तो पहले भी डिस्कस कर चुके हैं। तो Lenz's लॉ को देखो हम किस तरह से अंडरस्टैंड करते हैं। बड़ा अच्छा लॉ है ये, इंटरेस्टिंग लॉ है जिसकी प्रैक्टिस भी करनी पड़ेगी डायरेक्शंस फाइंड करने के लिए। ये एक फिगर मैंने बनाई है, इसके अंदर आप देख सकते हो कि एक मैग्नेटिक फील्ड है जिसकी वैल्यू इंक्रीज कर रही है। गिवन है ये कि मैग्नेटिक फील्ड की वैल्यू इंक्रीज कर रही है, that means कि चेंजिंग मैग्नेटिक फील्ड है। मुझे बताना है कि इस लूप के अंदर जो करंट बनेगी, मुझे बताना है कि इस लूप के अंदर जो करंट बनेगी उसकी डायरेक्शन क्लॉकवाइज होगी या एंटी क्लॉकवाइज, अगर मैग्नेटिक फील्ड इंक्रीज कर रहा है तो। ये मुझे किसने सिखाया ये डायरेक्शन फाइंड करना? Lenz's लॉ ने। कैसे सिखाया वो सुनना ध्यान से। Lenz's लॉ कहता है कि इस लूप के अंदर जो करंट बनी उसकी डायरेक्शन इस तरह की होगी कि वो अपने कॉज को अपोज करे, जिसके कारण वो करंट बनी। मतलब जिसके कारण ये करंट बनी उसी कारण को खत्म करना चाहती है वो करंट की डायरेक्शन। करंट मतलब करंट की डायरेक्शन इस तरह से होगी कि वो कारण को खत्म करेगी, इसका reason, cause, the word, better word is cause. Lenz's law says the direction of current will be in such a way that it will oppose the cause, oppose the very cause producing it. अब ये बड़ा अजीब लगता है सुनने में, करंट कैसे मैग्नेटिक फील्ड को, करंट बनी क्यों? चेंजिंग मैग्नेटिक फील्ड के कारण। वैसे तो आपने चेंजिंग मैग्नेटिक फील्ड नहीं बोलना चाहिए, आपने बोलना चाहिए चेंजिंग फ्लक्स के कारण। फिर हमें मालूम है कि यहां पे फ्लक्स चेंज क्यों हो रहा है, मैग्नेटिक फील्ड के कारण। Please remember this, this is very important. आप फ्लक्स बोलोगे, ठीक है, फिर बोलोगे कि फ्लक्स क्यों चेंज हो रहा है, फ्लक्स चेंज हो रहा है मैग्नेटिक फील्ड के चेंज के कारण। यहां पे एरिया से भी चेंज हो सकता है, थीटा से भी चेंज हो सकता है, डोंट फॉरगेट that. ये पूरा चैप्टर ही इसी पे बेस्ड है कि अगर आप ये बात भूल गए तो फिर हम कुछ नहीं सीख सकते।
तो मैंने क्या बोला कि ये मैग्नेटिक फील्ड अगर चेंज कर रहा है, यानी कि फ्लक्स चेंज कर रहा है, तो जो इसके अंदर करंट बनेगी वो करंट इस इंक्रीजिंग मैग्नेटिक फील्ड को, को कम करने की कोशिश करेगी, इस इंक्रीजिंग मैग्नेटिक फील्ड को कम करने की कोशिश करेगी। सोच ये आती है कि यार ये कैसे पॉसिबल है कि करंट मैग्नेटिक फील्ड को कम करेगी? करंट कहाँ, मैग्नेटिक फील्ड कहाँ? हमने ये भी सुना है कि, अ, सेम चीज़ें एक दूसरे में से सब्ट्रैक्ट या ऐड हो सकती हैं, तो करंट का क्या लेना देना मैग्नेटिक फील्ड के कारण? अब ध्यान से सुनना, ये Lenz's लॉ ने नहीं बोला था जो मैं अब बोल रहा हूँ। Every current carrying conductor is associated with magnetic field, यानी कि इस कंडक्टर, रेड कंडक्टर के अंदर, ये जो रेड है ना, यही तो कंडक्टर है ना, ये जो लूप आपको दिखाई दे रही है, इसके अंदर जब करंट फ्लो करेगी तो हमें बड़े अच्छे से मालूम है, ऑर्स्टेड ने और बायोट सावर्ट ने हमें सिखाया था कि इन दोनों current carrying conductor is always associated with magnetic field. तो मैग्नेटिक फील्ड तो बनेगा ही बनेगा, ये तो Lenz's लॉ को पहले से पता था। तो मैग्नेटिक फील्ड बनेगा, लेकिन मैग्नेटिक फील्ड अब इसको फेवर करेगा, इस इंक्रीजिंग मैग्नेटिक फील्ड को और बढ़ाने की कोशिश करेगा या डिक्रीज करने की कोशिश करेगा? Lenz's लॉ ने कहा बस डिक्रीज करने की कोशिश करेगा। उसने और कुछ भी नहीं बोला था, उसने सिर्फ बोला कि भाई ये तो मैं मानता हूँ पहले से, जो प्रूवन रिजल्ट्स हैं बड़ी, बड़े साल पहले से, क्या कि every current carrying conductor is associated with magnetic field, यानी कि इसके अंदर करंट इंड्यूस होगी। ये तो चलो फैराडे ने बता दिया, फैराडे ने बताया ये जो अभी लॉ हमने पढ़ना है, ये फैराडे ने हमें सिखा दिया कि भाई अगर चेंजिंग फ्लक्स है तो उसके कारण यहाँ पे, यहाँ पे, अ, करंट तो इंड्यूस होगी, और करंट के कारण यहाँ मैग्नेटिक फील्ड बनेगा, ये भी मैं मानता हूँ, Lenz's लॉ ने कहा। ये दोनों बातें किसी और ने बोली हैं, लेकिन मैं सिर्फ इतनी बात ऐड करना चाहता हूँ, Lenz's लॉ ने कहा कि जो यहाँ इस करंट के कारण मैग्नेटिक फील्ड बनेगा, इस करंट के कारण जो मैग्नेटिक फील्ड बनेगा वो अपने कॉज को अपोज करेगा। कॉज क्या है? इंक्रीजिंग मैग्नेटिक फील्ड, और मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन भी दी हुई है, मतलब इसको वो कम करने की कोशिश करेगा, क्रॉसेस वाले मैग्नेटिक फील्ड को कम करने की कोशिश करेगा। And let me tell you, crosses को कम करने के लिए ऑब्वियसली जो इसका मैग्नेटिक फील्ड होना चाहिए वो कौन सा होना चाहिए? डॉट्स वाला। कौन सा होना चाहिए? डॉट्स वाला। तो डॉट्स वाला मैग्नेटिक फील्ड ये कब बनाती है? डॉट्स वाला मैग्नेटिक फील्ड इसमें कैसे बनेगा? क्लॉकवाइज करंट से कि एंटी क्लॉकवाइज करंट से? वो आपको सिखाया है। आप अपनी फिंगर्स को कर्ल कर लो करंट की डायरेक्शन में कि थंब कहाँ आए, बाहर की तरफ। तो थंब बाहर की तरफ तब आएगा अगर इसमें से करंट ऐसे फ्लो करेगी।
मतलब इधर क्योंकि ये इंक्रीज कर रहा है, ये मैग्नेटिक फील्ड इंक्रीज कर रहा है, इसलिए करंट की डायरेक्शन कैसी आई, ऐसी कि ये वाला मैग्नेटिक फील्ड डिक्रीज करे। तो ये वाला मैग्नेटिक फील्ड डिक्रीज कब करेगा, जब इसमें से माइनस होगा। माइनस कब होगा, अगर ये इसकी डायरेक्शन कैसी है, क्रॉस वाली, तो उसकी डायरेक्शन कैसी हो, डॉट वाली। तो डॉट वाली डायरेक्शन आएगी कैसे, डॉट वाली डायरेक्शन कैसे आएगी, बस आपने पता लगाना है कैसे आएगी। करंट किस डायरेक्शन में, करंट किस डायरेक्शन में फ्लो करे, करंट डायरेक्शन में फ्लो करेगी कौन सी, करंट एंटी क्लॉकवाइज फ्लो करेगी, तो, तो जाके थंब बाहर की तरफ आ रहा है। राइट हैंड यूज करो और प्लीज देखो इसको अच्छे से, तो ये डॉट तभी आ सकता है। इसलिए करंट की डायरेक्शन हमने निकाली Lenz's लॉ को यूज करके, उसके कॉन्सेप्ट को यूज करके, और अल्टीमेटली मैं यहाँ क्या लिखूंगा, the current direction is anti clockwise. इतना सा क्वेश्चन भी पेपर में आ सकता है, किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में आ सकता है। तो एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन कैसे आई, ये मैं होप करता हूं कि आपको समझ आ गया होगा। अब मैं एक और एग्जांपल लेता हूं आपके साथ, ठीक है। Lenz's लॉ को ही अंडरस्टैंड, हमने और भी बहुत सी एग्जांपल्स करनी है। एक छोटी सी एग्जांपल और बता देता हूं, ये तो कॉमन सेंस भी है वैसे, कि अगर ये मैग्नेटिक फील्ड डिक्रीज कर रहा होता, अगर ये मैग्नेटिक फील्ड डिक्रीज कर रहा होता, यानी कि अब, अब रीजन क्या, क्या डिक्रीज करने पे भी यहां करंट बनेगी? बिल्कुल बनेगी। चेंजिंग होना चाहिए, इंक्रीज करे या डिक्रीज करे ये मेरा कंसर्न नहीं है, मेरा फ्लक्स जो है वो चेंज होना चाहिए। फ्लक्स इंक्रीज करे डिक्रीज करे ये मेरा कंसर्न नहीं है। लेकिन यहां पे जब मैग्नेटिक फील्ड डिक्रीज कर रहा है तो मैग्नेटिक फील्ड डिक्रीज कर रहा है तो इसके कारण क्या करंट बनेगी? करंट बनेगी, करंट तो बनेगी। करंट के कारण क्या मैग्नेटिक फील्ड बनेगा? पक्का बनेगा। Lenz's लॉ ने सिर्फ कितना सा कहा, उसने कहा भाई जो मैग्नेटिक फील्ड बनेगा वो जिसके कारण ये करंट बनी उसको अपोज करेगा। ये वाला जो मैग्नेटिक फील्ड करंट ने बनाया, तो वो कैसा करंट, वो कैसा होना चाहिए? तो क्रॉसेस को सपोर्ट करना चाहते हो या अपोज करना चाहते हो? सपोर्ट करना चाहते हैं हम। हम जो ये यहां डिक्रीज कर रहा है उसको इंक्रीज करवाना चाहते हैं, इसलिए यहां पे जो करंट की डायरेक्शन आएगी वो ऐसी आएगी कि इसके कारण क्रॉस वाला मैग्नेटिक फील्ड बने। इसके कारण क्रॉस वाला मैग्नेटिक फील्ड कब बनेगा? जब इसके अंदर करंट कैसी हो, थंब आपका अंदर की तरफ, करंट ऐसी हो, देख लो करंट अगर ऐसी हो, कैसी? क्लॉकवाइज, क्लॉकवाइज। तो बस खत्म हो गई ये कहानी, Lenz's लॉ समझ आ गया। ये था Lenz's लॉ की कहानी। एग्जाम्पल्स तो बहुत हैं इसमें, लेकिन अगर हमने जैसे एग्जाम में लिखना हो Lenz's लॉ के बारे में, एक तो उसकी डेफिनेशन पता होनी चाहिए, और जो मर्जी एग्जाम्पल दे दो, कोई प्रॉब्लम नहीं है एग्जाम्पल देने में। एग्जाम्पल देने में कोई प्रॉब्लम नहीं है, किसी भी एग्जाम्पल से आप इसको प्रूव कर सकते हो। मैं एक और एग्जाम्पल देता हूं आपको Lenz's लॉ को प्रूव करने के लिए।
This is the second example. अब आप ध्यान दो, ये मैंने एक बार पहले भी आपको फैराडे लॉ एक्सप्लेन करने के लिए बताई। इस मैग्नेट को मैं इस कॉइल के पास ला रहा हूँ। जब मैं इस मैग्नेट को इस कॉइल के पास ला रहा हूँ तो पास लाते टाइम क्या हुआ, मैग्नेटिक फ्लक्स इसके साथ जो लिंक कर रहा होगा इस कॉइल के साथ, वो क्या होगा, चेंज करेगा। चेंज करेगा तो इसके अंदर ईएमएफ इंड्यूस होगा। ईएमएफ इंड्यूस होने के कारण ये क्लोज्ड बनाया हमने, इधर से करंट पास करेगी। पहले ईएमएफ इंड्यूस करता है फिर करंट आती है, मैंने पहले भी आपको बताया। तो यहाँ पे करंट आई, इन कॉइल के अंदर करंट फ्लो कर रही होगी, उस करंट की डायरेक्शन ऐसी होगी कि अपने कॉज को अपोज करेगी। कॉज क्या है, इस मैग्नेट का पास आना, इस मैग्नेट का पास आना। तो इस मैग्नेट के पास आने को रोकेंगे हम कैसे कि यहाँ नॉर्थ पोल बन जाए, यहाँ साउथ पोल बन जाए। और यहाँ नॉर्थ और साउथ पोल कैसे बनेगा, किसके कारण बनेगा? ये जो नॉर्थ और साउथ पोल यहाँ बना किसके कारण बना? बनना तो पक्का है। क्यों बनना है? क्योंकि इस कॉइल के अंदर करंट फ्लो कर रही है, करंट फ्लो कर रही है तो ये सोलोनाइड बन गया, सोलोनाइड बन गया तो क्या, और उस सोलोनाइड के अंदर क्या रखा है हमने, आयरन। तो यहाँ पे नॉर्थ और साउथ पोल बना। अब ये जो नॉर्थ और साउथ पोल बना, माइंड it, ये किसके कारण बना? करंट के कारण बना। लेकिन अब क्या मालूम यहाँ साउथ बन जाता, यहाँ नॉर्थ बन जाता, लेकिन Lenz's लॉ ने कहा बनेगा ही वही कि जो इसके अपने कॉज को अपोज करे। तो कॉज को अपोज किसने किया? कॉज को अपोज किया किसने? इधर नॉर्थ पोल बन के। ये नॉर्थ पोल कैसे बनेगा, करंट की डायरेक्शन कैसी होगी? ऐसी। चेक करो, आपको आती है, आपको आती है निकालनी। करंट की अगर ऐसी डायरेक्शन होगी तभी ये नॉर्थ पोल बनेगा। कर्ल्ड फिंगर्स करंट की डायरेक्शन में, थंब बताता है डायरेक्शन ऑफ मैग्नेटिक फील्ड, तो मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन ऐसी, ये आ गई मैग्नेटिक फील्ड की direction. North south to north की तरफ होती है, आपको मालूम है, बाहर से होती है नॉर्थ से साउथ की तरफ। तो जब ये, ये मैग्नेट जब इसकी तरफ आएगा तो अब ये अपोज करेगा। कई बुक्स में लिखा है, एक छोटी सी बात आपको Lenz's लॉ की और बता देता हूं। कई बुक्स ने लिखा है इस चीज को, Lenz's law is based on law of conservation of energy. हम कहते हैं, ये law of conservation of energy कहां से आ गया बीच में? मैं बताता हूं आपको, ध्यान से सुनोगे लेकिन देखो कैसे। एक बात तो गारंटीड थी कि यहां पे नॉर्थ साउथ बनेगा या साउथ नॉर्थ बनेगा, यहां तो साउथ बनेगा यहां तो नॉर्थ बनेगा, यही था ना। अब मैं बोलता हूं नहीं यार, हम उल्टा चलते हैं। किससे? हम कहते हैं यहां बना जी साउथ और यहां बना नॉर्थ। Lenz's लॉ से उल्टा चलते हैं क्योंकि बनना पक्का है। Lenz's लॉ ने यह नहीं बोला कि यहां नॉर्थ साउथ बनेगा, उसने बोला कि नॉर्थ साउथ तो किसी और ने बताया भाई भले, मैग्नेटिक इफेक्ट्स ऑफ करंट तो हम पहले से पढ़ के आए हैं, उन्होंने बोला है कि भाई यहाँ नॉर्थ साउथ बनता है, वो सिर्फ कहता है कि भाई यहाँ नॉर्थ बनेगा यहाँ साउथ बनेगा, ये इस चीज़ पे डिपेंड करता है कि ये अपने कॉज को अपोज करे। यहाँ पे साउथ, यहाँ पे बनेगा नॉर्थ, Lenz's लॉ कहता है नॉर्थ, लेकिन मैं प्रूव करने जा रहा हूं कि अगर साउथ बनता तो क्यों वो गलत होता। किससे प्रूव करने जा रहा हूं? Law of conservation of energy से। कैसे? अगर यहां जस्ट, जस्ट इमेजिन कि ये, ये मैग्नेट यहां है, इन दोनों के बीच का डिस्टेंस है मान लो टेन मीटर, ठीक है, यहां तो बहुत पास नजर आ रहा है, मैं बोल रहा हूं टेन मीटर। आपने इसको खींच के थोड़ा सा भी अभी आगे लाया, जैसे ही आगे लाया तो मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज हुआ, मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज हुआ तो यहां मैग्नेटिक फील्ड बना, लेट की यहां पे साउथ बन गया। हम Lenz's लॉ के कॉन्ट्राडिक्ट कर रहे हैं और बाद में बताएंगे कि ये कॉन्ट्राडिक्शन हो ही नहीं सकती थी। जैसे ही यहां साउथ पोल बना, पहले तुम इसको हाथ से खींच के यहां ला रहे थे, जस्ट आपने एक सेंटीमीटर या दो सेंटीमीटर आगे लाया तो यहां क्या बन गया? South pole. जैसे ही यहां साउथ पोल बना, तुम हाथ उठा दो, हाथ उठा दो तो ये मैग्नेट अपने आप आगे चलेगा। दस मीटर का डिस्टेंस है, दस मीटर के डिस्टेंस तक अपने आप आगे चलेगा, अपने आप आगे चलेगा, इसके अंदर अपने आप करंट बनेगी, क्योंकि जब आगे चलेगा तो मैग्नेटिक लाइंस चेंज होंगी, मैग्नेटिक फील्ड चेंज होगा, जब मैग्नेटिक फील्ड चेंज होगा तो करंट अपने आप बनेगी, अपने आप कुछ नहीं बनता। यही बोलता है law of conservation of energy. Energy can neither be created nor be destroyed. तुमने तो जस्ट इसको हल हिलाया, उसके बाद जो बाकी का डिस्टेंस था इसका नौ मीटर का, साढ़े नौ मीटर का, वो तो इसने खुद चल लिया यहां पे, क्योंकि तुमने कहा कि नॉर्थ साउथ पोल बनेगा, जबकि ये गलत है। Lenz's लॉ क्या कहता है, एक और चीज इसके आगे की मॉडिफिकेशन आप प्लीज अच्छे से अंडरस्टैंड करो कि वो क्या बोलता है। वो बोलता है कि ऐसा पॉसिबल ही नहीं है, यहां बनता है एक्चुअल में उल्टा, यहां बनता है नॉर्थ पोल, और जैसे ही तुम यहां पे इसको जस्ट टच ही करते हो ना, अभी थोड़ा सा भी आगे लाते हो तो यहां डेवलप हो जाता है नॉर्थ पोल, और जब तुम इसको आगे आगे लाने की कोशिश करते हो, you feel a force of repulsion. जब तुम हाथ से इसको आगे करने की कोशिश करोगे ना, जस्ट फील it, हर बार करने को नहीं मिलेगा। थ्योरेटिकल फिजिक्स है, फिजिक्स को समझना हर बार एक्सपेरिमेंटली नहीं किया जा सकता, लेकिन आपको फील आना चाहिए। मैं आपको फील क्या दिला रहा हूं कि जो इसको अपने हाथ से पकड़ के आगे की तरफ ला रहा होगा तो उसको एक फोर्स ऑफ रिपल्शन फील करनी पड़ी होगी, और वो जो फोर्स के अगेंस्ट वो काम कर रहा है ना, जो यहां पे वो मैकेनिकल काम कर रहा है इसको आगे लाने में, that mechanical energy is actually converting into electrical energy. तो मैकेनिकल एनर्जी से इलेक्ट्रिकल एनर्जी बनती है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन में। मैंने अभी आपको Lenz's लॉ को प्रूव करके कैसे दिया, मैंने आपको बोला कि अगर यहां साउथ पोल बन जाता तो फिर मेरे को हाथ से फोर्स लगाने की क्या जरूरत थी, मैं हाथ उठा दूंगा, ये मैग्नेट अपने आप खुद आगे चलेगा, खुद आगे चलेगा। मान लो इसको यहां तक पांच मिनट लगे, यहां से यहां तक पहुंचने में, दस मीटर कवर करने में, तो पांच मिनट तक अपने आप क्या हुआ, अपने आप करंट बनती रही, तो अपने आप करंट नहीं बन सकती कभी भी। This is impossible, this is against the law of conservation of energy. तो इसलिए हम बोलते हैं Lenz's law is actually based on law of conservation of energy. तो ये Lenz's लॉ मैं यहाँ क्लोज करता हूँ, ठीक है, लेकिन क्लोज नहीं हुआ, इसकी बहुत सी एग्जाम्पल्स हैं, कम से कम दस पंद्रह एग्जाम्पल्स हम करेंगे, इसको और कॉन्सेप्ट को डेवलप करेंगे। This is very very important इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन का बहुत इंपॉर्टेंट लॉ है जिसको हमने सीखना है। तो मैं इसके आगे फैराडे के कुछ लॉज, वो सिंपल हैं समझने में, वो इतना टाइम नहीं लगेगा आपको अंडरस्टैंड करने में, उसके भी न्यूमेरिकल्स हैं, उसकी अंडरस्टैंडिंग भी डेवलप करने के लिए न्यूमेरिकल्स को करना पड़ेगा, उसको भी ज़रा समझते हैं। फैराडे लॉ के अंदर क्या है, उसने पहला लॉ तो मैंने आपको कितनी बार बता दिया, वो कहता है भाई ईएमएफ तभी बन सकता है अगर फ्लक्स चेंज होगा, ईएमएफ तभी बन सकता है फ्लक्स चेंज होगा। पहला लॉ ने ये बोला कि त, और जब तक फ्लक्स चेंज होता रहेगा तब तक वो करंट और ईएमएफ इंड्यूस रहेंगे। जिस समय तुम करंट फ्लक्स की चेंजेस को बंद करोगे ईएमएफ इंड्यूस होना बंद हो जाएगा। दो लॉ, दो लॉ हो गए ये वाले। एक ने बोला कि भाई चेंजेस होती रहेंगी, सॉरी चेंजेस, चेंजेस होंगी तो ईएमएफ इंड्यूस होगा, और वो, वो, वो ईएमएफ तब तक एग्जिस्ट करेगा जब तक वो चेंजेस होती रहेंगी, ठीक है। This is actually one law. इसको कई लोगों ने दो लॉ में ब्रेक किया हुआ है, मेरे अकॉर्डिंग तो दो ही लॉज हैं, लेकिन कई बुक्स ने तीन लॉज बना के लिखा हुआ है, इसी बात को दो लैंग्वेज में लिखा हुआ है, ठीक है। तो बेसिकली दो ही आप याद रखो। पहली बात क्या कि जो ईएमएफ इंड्यूस होता है किसी भी कॉइल के अंदर और हेंस उसके अंदर क्या डेवलप होती है, करंट। देखो मैं आपको एक और बात बता देता हूँ, जैसे आप ये फिगर देख पा रहे हो, यहाँ पे आपका मैग्नेटिक फील्ड चेंज कर रहा है, लेकिन यहाँ मैंने क्लोज लूप नहीं बनाई। तो यहाँ पे क्या होगा, क्या यहाँ पे अब इस मैग्नेटिक फील्ड से यहाँ क्या डेवलप होगा, यहाँ डेवलप होगा ईएमएफ, यहाँ डेवलप होगा ईएमएफ। और अगर तुमने इसको क्लोज कर दिया, ईएमएफ क्लोज करने के बाद देखो ईएमएफ डेवलप हो गया ना, एक और इंटरेस्टिंग बात बताता हूँ। ईएमएफ डेवलप होने के बाद तुमने यहाँ लगा दिया बल्ब, क्या लगा दिया, बल्ब। जैसे ही बल्ब लगाया बल्ब जला, और बल्ब कब तक जलता रहेगा, जब तक ये मैग्नेटिक फील्ड चेंज होता रहेगा, या इंक्रीज करेगा या डिक्रीज करेगा, नहीं तो ये बल्ब नहीं जलेगा। तो लेकिन ये, ये बल्ब जला किसकी वजह से, ईएमएफ की वजह से। ईएमएफ किसकी वजह से, चेंजिंग फ्लक्स की वजह से। चेंजिंग फ्लक्स किसकी वजह से, चेंजिंग मैग्नेटिक फील्ड की वजह से। अब आती है बात कि ये ईएमएफ की वैल्यू कितनी होगी जो ईएमएफ यहां डेवलप हुआ। ये दिया फैराडे के सेकेंड लॉ ने। उसने बोला जो ईएमएफ डेवलप हुआ ना वो इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू, क्या बोला उसने, is directly proportional to d phi by d t, मतलब rate of change of flux. Flux की चेंजेस पे डिपेंड करेगा, जितनी ज्यादा फ्लक्स की चेंजेस होंगी, जितनी फास्ट चेंज करेगा फ्लक्स, उतना ज्यादा ये ईएमएफ डेवलप होगा। ये मैग्नेटिक फील्ड की वैल्यू पे नहीं डिपेंड करेगा, ये मैग्नेटिक फील्ड की वैल्यू की चेंजेस पे डेवलप करेगा, कि डिपेंड करेगा सॉरी, कि जितना जल्दी वो चेंज कर रहा है, ठीक है। करेंगे न्यूमेरिकल्स तो ज़्यादा क्लैरिटी आती है, बातें करके ज़्यादा क्लैरिटी नहीं आती जितनी न्यूमेरिकल पे होल्ड करके आती है। जैसे जैसे हम आगे बढ़ते जाएंगे, न्यूमेरिकल्स करते जाएंगे, you will get into the concept कि ये है क्या। जितना मैंने अभी तक आपको बताया this is more than enough. आपको ये भी बता देता हूँ क्या, फिर उसके बाद कई बार आपको ना ईएमएफ का फॉर्मूला ये देखने को मिलेगा आगे जाके, कई बार लिखा होगा ऐसा। ये माइनस साइन किसकी वजह से, Lenz's law की वजह से, क्योंकि उसने कहा था जो ईएमएफ बनेगा वो अपने कॉज को अपोज करेगा, ये नेगेटिव उसकी वजह से। और एन का मतलब है नंबर ऑफ टर्न्स, एन का मतलब है नंबर ऑफ टर्न्स, ठीक है। नंबर ऑफ टर्न्स अगर हमने एक टर्न के लिए लिखा था d phi by d t, minus sign क्यों आया, एन नंबर ऑफ टर्न्स है, नंबर ऑफ टर्न्स अगर ज्यादा होंगे तो ज्यादा ईएमएफ बनेगा। Thank you very much.